हेलो फ्रेंड्स, मैं हूँ annapurna and welcome to my channel. आज मैं आपके साथ कोई रेसिपी नहीं बल्कि एक बहुत ही खूबसूरत वीडियो शेयर कर रही हूँ, वो मेरे home town मीन्स मेरे गांव का। तो उसके लिए सबसे पहले हम जा रहे हैं ट्रेन से। अभी हम कर रहे हैं ट्रेन का सफ़र। उसके बाद यहाँ हमारा ट्रेन का सफ़र फिनिश हो गया और हम जा रहे हैं दीदी के घर। दीदी एक्चुअल में सिटी में रहती है, karimnagar में। तो फर्स्ट हम लोग वहीं जाते हैं, then वहाँ से फ्रेश होकर हम अपने गांव जाते हैं। तो अब हम लोग जा रहे हैं अपने गांव के लिए। तो आप देख सकते हैं रोड के दोनों तरफ एकदम हरियाली है, जिधर देखो उधर हरा एकदम खूबसूरत लग रहा है। एक्चुअल में ये रेनी सीज़न है, इसलिए और भी ज़्यादा हरा भरा और खूबसूरत लग रहा है। वैसे समर में भी ये उतना ही खूबसूरत रहता है। जनरली मैं समर में ही आती हूँ, बट इस साल हम लोग रेनी सीज़न में आ रहे हैं। तो मैंने सोचा क्यों ना हमारे गांव का खूबसूरत वीडियो आपके साथ शेयर करूँ। तो जितना मेरे से हो सकता है उतना मैंने शूट किया है। I hope ये आपको ज़रूर अच्छा लगेगा। तो अब हम कर रहे हैं हमारे गांव में एंट्री। तो ये है हमारा गांव। एक्चुअल में मैं और ज़्यादा शूट नहीं कर पाई क्योंकि यहाँ पे आज मेरे पापा की पूजा है। मीन्स लास्ट ईयर पापा की डेथ हो गई थी, उनकी एक साल की पूजा है, बरसी है, उसी पूजा में हम लोग आए। तो वो मैं सिचुएशन ऐसा था मैं शूट नहीं कर पाई। तो अब ये नेक्स्ट डे है। नेक्स्ट डे अभी मैं अपने घर के छत पर हूँ, ऊपर से ही मैं ये वीडियो शूट कर रही हूँ। ये है मेरे घर के बैक साइड का एरिया और यहाँ पे ये दो पेड़ हैं। इसे हम लोग ताड़ी चट्टू कहते हैं। हिंदी में एग्जैक्टली मुझे इसका नाम नहीं पता है, बट मैं सर्च करके ज़रूर बताऊंगी। तो यहाँ पे अभी फसल उगाने के लिए ज़मीन तैयार किया जा रहा है। तो ये हमारे घर के पीछे का साइड का हिस्सा है, मैंने सोचा आपके साथ शेयर करूं। तो ये जो खड़े हैं ये रिलेशन में मुझे बड़े पापा मीन्स पिदनाना लगते हैं, तो ये उन्हीं की खेत है। तो अब खेत को तैयार किया जा रहा है। आप देख सकते हैं यहाँ पे पहले ज़मीन में बहुत ज़्यादा पानी भरे हैं, पानी भर के ज़मीन को गीला किया गया। ये काफ़ी पहले काफ़ी लंबा प्रोसीजर है, मे बी आप सबको पता भी होगा, फिर भी मैं आपको बता दे रही हूँ। फिर उसके बाद पहले तो हल से किया जाता था पहले के टाइम में, बट आजकल लोग ट्रैक्टर का यूज़ कर रहे हैं। ट्रैक्टर का यूज़ करने से टाइम भी बच जाता है और ज़्यादा उसमें मे बी खर्चा भी नहीं आता है, तो लोग ट्रैक्टर ही यूज़ करते हैं। और ये है नर्सरी है, धान की नर्सरी है। पहले एक जगह पे इस तरीके से आ, ये धान की नर्सरी मैं आपको एकदम नज़दीक से भी दिखाती हूँ। आ, ये है धान की नर्सरी। धान की नर्सरी इस तरीके से एक जगह पर करते हैं, ऑलमोस्ट सभी लोग ऐसे ही करते हैं, ये प्रोसीजर सबको पता ही होगा। तो बट देखने में ये बहुत ही ज़्यादा सुंदर लगता है, एकदम हरा भरा।
अब इसी को निकाल कर पूरे खेत में इस तरीके से डालते हैं। आप देख सकते हैं यहाँ पे ये दोनों भाई लगते हैं मुझे रिलेशन में, तो ये लोग भी इस तरीके से डाल रहे हैं। तो मेरे पास बहुत ज़्यादा टाइम नहीं था, इसलिए कम टाइम में जितना मेरे से होता है उतना मैंने शूट किया है। अब ये हो गया है। इसके बाद आ, आप देख सकते हैं, ये मैं आपको पास से दिखा रही हूँ। पास से आप देख सकते हैं कितना सुंदर लग रहा है, एकदम हरा भरा। अब यहाँ पे एक छोटी सी मुर्गी है, मैंने सोचा आपको दिखा दूँ, तो ये है मुर्गी। अब यहाँ पे एक और मुर्गी है, इसके छोटे-छोटे बच्चे हैं। ये जैसे मुझे देखिए भाग रही है। ओके, तो अब हम लोग जा रहे हैं अपनी पापा की पूजा के पास। मीन्स जैसे कि मैंने बताया मैं पापा की बरसी अटेंड करने आई हूँ। तो अभी हम लोग पैदल पैदल जा रहे हैं क्योंकि वो पास में ही है, हमारे खेत में ही है। तो ये मेरे हस्बैंड और डॉटर है, ये दोनों जा रहे हैं। मैं, मेरी दीदी और मेरी कज़न्स हैं, हम लोग पीछे पीछे हैं। तो ये लोग जा रहे हैं। आप देख सकते हैं रोड पे बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत लग रहा है, greenery बहुत अच्छी है। साथ ही ये अगल-बगल खेत हैं और रास्ते में कुछ बंदर भी हैं। यहाँ पे कॉमन है, इस तरीके से बंदर घूमते ही रहते हैं, बट वो किसी को हार्म नहीं करते, किसी को नुकसान नहीं पहुँचाते हैं। तो अब फाइनली हम लोग अपनी खेत में आ गए जहाँ पे पापा की समाधि है। तो ये है मेरे पापा की समाधि। आज एग्जैक्टली मीन्स 19 जुलाई को पापा को कंप्लीट 1 ईयर हो गया है। तो उन्हीं की पूजा में, उन्हीं की याद में हम लोग एक पूजा रखे थे, उस पूजा को अटेंड करने हम सब यहाँ पर आए हैं। तो मैंने सोचा जब मैं अपने गांव का खूबसूरत वीडियो दिखा रही हूँ तो क्यों ना मैं आपके साथ ये भी शेयर करूँ। ओके, तो ये है पापा की समाधि। इसके बाद ये भी हमारे खेत में ही है। खेत में मीन्स ये हमारी पुश्तैनी ज़मीन है। आ, ऐसा कुछ भी पूजा होता है तो इसी जगह पर होता है। यहीं पे मेरे बड़े पापा, मेरे दादा दादी, मेरे बुआ, सबकी समाधि आसपास यहीं पर है। तो ये है पापा की। अब पूजा फिनिश हो गया है। अब हम लोग गांव से रिटर्न जा रहे हैं। तो यहाँ पे रास्ते में एक टेंपल है, तो मैंने उस समय शूट नहीं किया था, तो मैंने सोचा अभी मैं आपको दिखा देती हूँ। तो अभी हम लोग जा रहे हैं दर्शन करने। तो उसके पहले मैं आपको दिखा दूँ, आ, ये एक पेड़ है, यहाँ पे खूब सारे मंकीज़ है। अगर आप इनका फ़ोटो खींचोगे तो वो आपको पोज़ देते हैं, जैसे नॉर्मल हम लोग पोज़ देते हैं सेम वैसे ही। ये हनुमान मंदिर है। हनुमान मंदिर होने की वजह से यहाँ पे और भी ज़्यादा मंकीज़ है, बहुत ज़्यादा मंकीज़ है। तो उनको तो मैं शूट नहीं कर पाई हूँ। ये यहाँ का हनुमान मंदिर है।
तो अभी हमने यहाँ पे दर्शन कर लिया है। दर्शन करने के बाद हम रिटर्न जा रहे हैं। तो आई होप आपको ये छोटा सा वीडियो अच्छा लगा होगा। अच्छा लगा होगा तो लाइक, share और subscribe ज़रूर करें। Thank you.